जब भी हम कोई बुक खरीदते हैं तो उसके स्टार्टिंग पेज पे प्रीफेस आता है। उसी तरह हमारे constitution की स्टार्टिंग में भी preamble जोड़ा गया है जो हमारे constitution के फिलोसफिकल फाउंडेशन को रखता है। According to Henry Rollins, American singer and writer, if the constitution was a movie the preamble would be the trailer. नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं हमारे महान constitution के preamble के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे relevancy of the preamble, history of the preamble, text of the preamble, description of the terminologies, important amendments and precedents यानी इंपॉर्टेंट केसेस और उसके जजमेंट्स। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि preamble आज के डेट में हम लोगों के लिए जरूरी क्यों है। बेसिकली हमारा preamble रिफ्लेक्ट करता है जितने भी हमारे फ्रीडम फाइटर्स हुए और फ्रीडम मूवमेंट्स हुई उसके एस्पिरेशंस के बारे में, और साथ ही साथ जिन लोगों ने हमारे constitution को बनाया उनकी सोच क्या थी इस constitution को ड्राफ्ट करते वक्त। preamble को जानना इसलिए भी जरूरी हो जाता है क्योंकि इसमें टाइमलेस प्रिंसिपल ले डाउन किए गए हैं हमारे देश के गवर्नेंस को चलाने के लिए। The preamble of the Indian Constitution focuses on social, economical and political development of the citizens of the India, और उसी के साथ हमारा preamble हमें गाइड करता है कि इंटरनेशनल रिलेशनशिप्स की अप्रोच हम कैसे रखेंगे। The commitment to justice, equality and the promotion of world peace with India's role in the global community. अगर हम हमारे preamble की हिस्ट्री की बात करें तो हम लोगों को उस समय में जाना पड़ेगा जिस वक्त हमारे ऊपर ब्रिटिश रूल होता था, क्योंकि हमारे preamble की ड्राफ्टिंग उस वक्त कर दी गई थी जब हम लोग ब्रिटिश रूल के अंदर थे। 22 जनवरी 1947 को जवाहरलाल नेहरू जी, जो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने preamble का आइडिया हम लोगों के बीच लाया था। इस रेजोल्यूशन ने सर्व किया था foundation of the Indian constitution. उसके बाद शुरू हुई हमारे preamble की ड्राफ्टिंग। हमारी preamble की ड्राफ्टिंग का रेफरेंस लिया गया था गांधी जी की सोच और नेहरू जी के ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन से, which aim to outline the guiding purpose, principle and philosophy of the constitution. 26 November 1949 preamble और हमारे constitution को हम लोगों ने अडॉप्ट कर लिया।
The day India became a republic within the Commonwealth, beneath portraits of Gandhi and Mr. Nehru, read the proclamation at India House.
India, that is Bharat.
चलिए अब बात करते हैं कि हमारा जो preamble है बेसिकली उसका कंटेंट क्या है, यानी कि उसमें जो चीजें लिखी गई हैं उनका मतलब क्या है। We are in charge. हमारा भारत एक फ्री और इंडिपेंडेंट नेशन है और कोई भी और कंट्री हमें नहीं बताएगी कि हमें क्या करना है। एवरीबॉडी मैटर्स, हम सब इसमें एक साथ हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन क्या मानता है और कौन कितने बड़े परिवार से आता है। We look out for each other. हमारा preamble हमसे ये प्रॉमिस करता है कि सबको फेयर चांस मिले और कोई भी पीछे ना रह जाए। preamble का साफ कहना है कि हम लोग केयरिंग और फेयर सोसाइटी की तरफ कमिटेड रहें। पीपल्स रूल, हमारे लीडर्स हम खुद चूज करेंगे और वो हमारे लिए काम करेंगे। कोई एक व्यक्ति या कोई ग्रुप ऑफ पीपल हमें ये नहीं बताएगा कि हमें क्या करना है। हम सब मिलकर एक दूसरे के लिए खुद डिसीजंस लेंगे। अब देखते हैं हमारे preamble के टेक्स्ट को। We the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizen justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. ये तो बात हुई हमारे preamble में लिखे गए टेक्स्ट के बारे में। इस टेक्स्ट में जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं उनका क्या मतलब है उनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले है सॉवरेन यानी प्रभुत्व, जिसका मतलब है स्वतंत्र और स्वाधीन। अन्य राष्ट्रों की प्रभावना के बिना भारत स्वयं को शासित करता है। सोशलिस्ट समाजवादी, सामाजिक न्याय और सभी नागरिकों के प्रति कल्याण और प्रगति के प्रति समर्पित। सेकुलर धर्मनिरपेक्ष, मीनिंग सभी धर्मों के प्रति समान दृष्टिकोण, सरकार किसी भी विशेष धर्म का पक्ष नहीं करती है। डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक, शक्ति जनता के पास है, नागरिकों को मतदान के माध्यम से अपने नेता चुनने का अधिकार है। रिपब्लिक गणराज्य, देश का मुखिया होनहार नागरिकों के द्वारा चुना जाता है, यहाँ राजा रानियों का पद नहीं होता। जस्टिस न्याय यानी कि कानूनी रूप से न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सभी नागरिकों के लिए। लिबर्टी स्वतंत्रता, स्वतंत्रता विचार की, अभिव्यक्ति की, विश्वास, धर्म और पूजा की स्वतंत्रता। इक्वालिटी समानता, सभी व्यक्तियों को समान माना जाता है और समान अवसर और स्थिति प्रदान की जाती है। फ्रेटर्निटी बंधुत्व यानी कि भाई बंधु भाव, लोगों को एक दूसरे के साथ ब्रदरहुड की भावना को बढ़ाना है। व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करना है। अभी तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए आपका शुक्रिया। अब हम लोग बात करने वाले हैं अमेंडमेंट्स की।
तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि 42nd amendment act of 1976 ने तीन वर्ड्स को हमारे preamble में ऐड किया था, सोशलिस्ट, सेकुलर एंड इंटीग्रिटी। इससे पहले ये तीन वर्ड्स हमारे preamble में नहीं थे। तो गाइज अब हम बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की तरफ, यानी कि प्रेसिडेंट्स। प्रेसिडेंट्स का मतलब होता है decided legal cases and judgments. सबसे पहले केस की तरफ जिसका नाम है बेरूबेरी यूनियन केस 1960। तो इस केस में honourable supreme court of India ने ये कहा था कि पार्लियामेंट के पास कोई भी पावर नहीं है constitution की तरह preamble को भी अमेंड करने की, क्योंकि preamble constitution का पार्ट नहीं है। इसके बाद one of the most important cases in Indian judiciary, Kesavananda Bharati versus state of Kerala 1973। इस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के बारे में बताया था और ये कहा था कि पार्लियामेंट के पास पावर तो है हमारे constitution को अमेंड करने की, यानी कि चेंज करने की, लेकिन फिर भी वो constitution के बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज नहीं कर सकती है। और preamble एक अटूट पार्ट है हमारे constitution का, क्योंकि वो ले डाउन करती है philosophy of the Indian constitution. इसके बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण केस इंदिरा गांधी वर्सेस राज नारायण 1975। हमारी एपेक्स कोर्ट ने एम्फसाइज किया था इंपॉर्टेंस ऑफ the preamble के बारे में। हमारा preamble constitution को इंटरप्रेट करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि preamble हम लोगों को उन एम्स और ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बताता है जो हमारे constitution से हमारे मेकर्स अचीव करवाना चाहते थे। Case 4 Minerva Mills versus Union of India 1980। देखिए इस केस में हमारे सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि preamble एक की है constitution और इसके आर्टिकल्स को इंटरप्रेट करने में। एक और इंपॉर्टेंट केस जो है वो है Vaman Rao versus Union of India 1981। इस केस में हमारे सुप्रीम कोर्ट ने यह जजमेंट दी थी कि जो preamble है वो एक सोर्स ऑफ पावर तो नहीं है लेजिस्लेचर के लिए, लेकिन एक गाइडिंग लाइट की तरह काम करता है ताकि हम लोग हमारे constitution और इसके प्रोविजंस को इंटरप्रेट कर पाएं। preamble हमें ये तो बताता है कि हमारे फ्रेमर्स के दिमाग में क्या था, लेकिन कोई भी सब्सटेंटिव पावर ग्रांट नहीं करता है। तो गाइज अब हम आ गए हैं हमारे वीडियो के लास्ट सेक्शन में और इसमें मैं अपनी कुछ सजेशंस जो है वो आपके साथ रखना चाहता हूँ। जो हमारा preamble है, मैं मानता हूँ कि हमारे जितने भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स और स्कूल्स हैं उनकी एंट्री पे जरूर लगा होना चाहिए और अगर हो सके स्कूल असेंबलीज में भी जरूर बताना चाहिए। तो क्या सोचते हैं आप इस वीडियो के बारे में? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक Suprise Link दे रहा हूं related to the preamble of constitution, so please check it out. धन्यवाद।